हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रियंका और मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ kitchen की बहुत ही यूज़फुल टिप्स को शेयर करने वाली हूँ, जो कि आपके बहुत ही काम आने वाली है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मेरी पहली टिप ये है कि जब भी हम छौंका लगाते हैं सब्जियों का तो तेल इधर उधर उड़ कर के जाता है और कभी-कभी हमारे हाथ पर भी आ जाता है। तो उसके लिए क्या करें, इस तरीके से जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें एक या दो चुटकी हल्दी डाल दें और उसके बाद कोई भी सब्ज़ी का तड़का लगाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर फूल गोभी डाल रही हूँ, इसमें ये तेल बिल्कुल भी उड़ कर के हाथों पर नहीं आएगा और ना ही गैस स्टोव पर और ना ही गैस के पीछे की दीवार पर जाएगा। इससे आपके हाथ भी नहीं जलेंगे और सब्जियाँ भी बहुत ही अच्छी और टेस्टी भी बन जाएंगी। तो मेरी दूसरी टिप ये है कि चीज़ को लंबे समय तक कैसे फ्रेश रखा जाए, क्योंकि जब भी हम यूज़ करते हैं उसका रैपर ऊपर का तो निकाल देते हैं, उसके बाद जब भी हम इसे स्टोर करके रखते हैं ये ड्राई हो जाता है और उसके किनारे जो है वो सूख जाते हैं, जो कि वेस्ट हो जाते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, उसे एल्युमिनियम पेपर में रैप करके रखेंगे तो ये बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगा और अच्छा लंबे समय तक ये चलेगा। और इसे इस तरीके से कट करके भी रखेंगे तो आप ज़्यादा समय तक इसे यूज़ कर पाएंगे। और जितना यूज़ करना हो उतना निकालें और वापस उसे उसी तरीके से पैक करके फ्रीज़र में स्टोर करके इस तरीके से रख दें। तो अगली टिप ये है कि जब भी हम चावल, गरम चावल को कुकर में से निकालते हैं तो इस तरीके से बाद में चावल चिपक जाते हैं, जिसे साफ़ करना भी मुश्किल होता है और ये सिंक में भी जा कर के फंस जाते हैं। तो इसके लिए क्या करें, दो तीन चम्मच पानी हाथ में लगा लें इस तरीके से और उसके बाद चावल को निकालें। बहुत ही आराम से और बहुत ही आसानी से सारे चावल निकल जाएंगे और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी इन्हें साफ़ करने में। और आप देख सकते हैं कि चावल कितने आसानी से निकल गए। तो मेरी नेक्स्ट टिप ये है कि जब भी हम दाल बनाते हैं अक्सर वो विसल के साथ में बाहर आने लगती है, यानी जब उसमें प्रेशर आता है तो दाल बहने लगती है। उसके लिए क्या करें, कुछ बूंदें तेल की डाल दें, एक या दो चम्मच के लगभग डाल दें, इससे दाल बाहर नहीं आएगी। जैसा कि मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाली हूँ। इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसका ढक्कन बंद किया और मैं इसमें एक विसल आने दूँगी। ये देखिए एक विसल आ गई है इसमें और बिल्कुल भी दाल बाहर नहीं आ रही है। और मैं इसको खोलकर भी आपको दिखाऊंगी। ये देखिए बिल्कुल दाल जो है इसमें कहीं भी, ढक्कन में कहीं भी दाल नहीं लगी है। तो इसे आप ज़रूर आजमाएं।
तो मेरी नेक्स्ट टिप ये है कि कभी-कभी अचानक से हमें घर से बाहर जाना पड़ जाता है और दूध हमारे पास ज़्यादा हो जाता है तो हमें समझ में नहीं आता कि उसको हम कैसे कंज्यूम करें। तो सबसे बेस्ट तरीका उसका यही है कि उस दूध को आप बॉईल करें और फ्रीज़र में रख दें। उससे क्या होगा, वो अच्छे से फ्रीज़ हो जाएगा और जब भी आपको यूज़ करना हो उसे वापस बाहर निकालें, डीफ्रॉस्ट करके आप यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो कच्चा या तो फिर बॉयल आप कैसा भी रख सकते हैं। तो मेरी नेक्स्ट टिप ये है कि अक्सर सब्जियों में मिर्च ज़्यादा हो जाती है तो इसके लिए क्या करें, यहाँ पर एक पैन लिया है और उसमें एक से दो चम्मच मैंने ऑयल लिया है और इसमें मैं दो चम्मच के करीब मैदा डालूँगी, जो कि मैंने आपको पहले दिखाया है। तो ये मैंने इसमें मैदा डाल दिया और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। थोड़ा सा इसको हमें ब्राउन करना है, ज़्यादा नहीं, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो ये देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया है और अब इसमें हम कोई भी अपनी जिसमें भी सब्ज़ी, जिस सब्ज़ी में भी मिर्च ज़्यादा हो उसे उसमें डाल करके मिक्स कर दें। इससे एक तो सब्ज़ी का जो टेक्सचर है वो भी अच्छा हो जाएगा, उसका टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और सब्ज़ी गाढ़ी भी हो जाएगी और मिर्च तो कम हो ही जाएगी। तो इसे आप ज़रूर आजमा करके देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।